हेलो दोस्तों, मैं सत्यम कुमार स्वागत करता हूं अपने इस यूट्यूब चैनल Informer Satyam में। दोस्तों, आज हम सीखने वाले हैं कि आप अपने लिए या अपने कस्टमर के लिए niwas praman patra kaise अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। इस वेबसाइट पे आने के बाद आपको ऑनलाइन आवेदन पे जाना है, उसके बाद लोक सेवाएं, फिर सामान्य प्रशासन विभाग, उसके बाद awasiya praman patra का निर्गमन, उसके बाद अंचल स्तर पर क्लिक करना है। डोंट वरी, इस वेबसाइट का लिंक हमने अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, वहां से आप डायरेक्टली इस वेबसाइट पे जा सकते हैं। इसके बाद आपका पेज कुछ इस तरह से खुलेगा। पेज खुलने के बाद यहाँ पे जस्ट आपको अपना जेंडर सेलेक्ट करना है। जेंडर सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे अपना अभिवादन लगाना है, जैसे श्रीमती, श्री। उसके बाद यहाँ पे नेम ऑफ अप्लीकेंट, यहाँ पे नेम ऑफ अप्लीकेंट भरना है। उसके बाद आवेदक आवेदिका का नाम हिंदी में यहाँ पे आपको भरना है। उसके बाद यहाँ पे नेम ऑफ फादर आपको फिल करना है। उसके बाद यहाँ पे पिता का नाम हिंदी में आपको लिखना है। उसके बाद माता का नाम। उसके बाद यहाँ पे नेम ऑफ हस्बैंड, यदि शादीशुदा हैं तो अपने हस्बैंड का नाम लिखिएगा। उसके बाद यहाँ पे आवेदक का मोबाइल नंबर लिखना है, ये एकदम सही सही लिखिएगा। उसके बाद ईमेल एड्रेस,
स्टेट अपना चूज कीजिएगा, चूँकि ये सिर्फ बिहार का ही है तो सिर्फ बिहार ही रहेगा, बिहार पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करेंगे।
तो चलिए एक डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लेते हैं, जैसे कि हम बेगूसराय चूज कर लेते हैं। बेगूसराय चूज करने के बाद बेगूसराय के अंदर जितने भी सब डिवीज़न होंगे उनकी लिस्ट यहाँ पे आ जाएगी। सब डिवीज़न सेलेक्ट कीजिएगा, उसके बाद ब्लॉक अपना सेलेक्ट कीजिएगा, उसके बाद यहाँ पे वार्ड नंबर, उसके बाद यहाँ पे अपना ग्राम मोहल्ला आपको सेलेक्ट करना है, उसके बाद पोस्ट ऑफिस, उसके बाद थाना आपको सेलेक्ट करना है, उसके बाद एरिया का पिन कोड, उसके बाद चूज फाइल पे क्लिक करके अपना एक फ़ोटो यहाँ पे दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे आधार संख्या आप चाहे तो दे सकते हैं, नहीं तो नहीं भी दीजिए, ये ज़रूरी नहीं है। उसके बाद निवास का प्रकार अस्थाई या अस्थाई, उसके बाद पर्पस ऑफ एप्लीकेशन, आपके आवेदन का उद्देश्य क्या है, उसके बाद यहाँ पे टिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे कैप्चा फिल करेंगे। कैप्चा फिल करने के बाद यहाँ पे प्रोसीड वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। इसके बाद आपके फॉर्म का एक प्रीव्यू खुल जाएगा, इसमें आप अपना देख लीजिएगा कि सब कुछ सही है या नहीं। उसके बाद ये सब देख लेने के बाद आपको अटैच यहाँ पे इस पे आपको क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद आगे का स्टेप कुछ इस तरह से खुलेगा। यहाँ पे आपको एक दस्तावेज डॉक्यूमेंट देना है, जिसमें आप चूज कर सकते हैं, बहुत सारे हैं। तो चलिए हम आधार कार्ड को सेलेक्ट करते हैं।
तो चलिए आधार कार्ड को सेलेक्ट किए, उसके बाद यहाँ पे चूज फाइल पे जाना है। उसके बाद जहाँ भी आप अपने आधार कार्ड को स्कैन करके रखे होंगे उस पीडीएफ को सेलेक्ट करेंगे और ओपन करेंगे। उसके बाद यहाँ पे सेव वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। इसके बाद आप अपने प्रीव्यू को चेक कर लेंगे। प्रीव्यू को चेक कर लेने के बाद आप लास्टली नीचे सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। ये आपका फाइनल सबमिट है। सबमिट करने के बाद आपको एक रिसीविंग मिलेगा। ये आपका रिसीविंग है, इस पर सब कुछ मेंशन रहेगा, जैसे आवेदन की तिथि। उसके बाद यहाँ पे 10 दिन का आपको टाइम दिख जाएगा। 10 दिन के बाद आपको सर्टिफिकेट मिल जाएगा। आपको ब्लॉक भी जाने की ज़रूरत नहीं है। ऑनलाइन आवेदन करते समय आपने जो ईमेल आईडी दिया है उसी पे इसका सर्टिफिकेट भेजा जाएगा। बस अब इस रिसीविंग को आप एक्सपोर्ट टू पीडीएफ कर लीजिए। उसके बाद इस पीडीएफ को आप ओपन कीजिए, इसमें आपका सारा डिटेल पहले से भरा होगा। बस अब इस रिसीविंग को आप अपने पास सुरक्षित रख लें। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं इसी तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। जय हिंद।